नमस्कार दोस्तों, मैं Kuldeep Bhardwaj आपका DAGUR'S यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों कैसे हैं सभी दोस्तों? आज का दिन किस प्रकार से आपका अब तक का बीता और आने वाला जो टाइम है आज के दिन का वो आपका शुभ हो, और ये हमारी दुआ है। और स्वस्थ और तंदुरुस्त आप रहें, ये मैं हमेशा कहता रहता हूं, क्योंकि आपको पता है स्वस्थ मस्तिष्क में स्वस्थ जो बॉडी है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है। ठीक है, तो कुछ बच्चे जो हमारे से जुड़ चुके हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। सोनू वैष्णव नमस्ते भाई, राम बाबू गुड आफ्टरनून, सोनू चौधरी राम राम भाई, राम राम, मान सिंह गुड आफ्टरनून भाई, गुड आफ्टरनून। जल्दी से फटाफट जुड़ जाएं सभी बच्चे, फिर उसके बाद में हम सत्र को आगे बढ़ाएंगे और इसके साथ साथ हम आज की जो चर्चा है वो भी हम जारी रखेंगे। ठीक है दोस्तों, Mahavir Rajoria good afternoon, Manish Maida okay, जय माता दी भाई, जय माता दी सबको, जय माता दी। हाँ सबको राधे राधे। जैसा कि आपको पता है आज नवरात्रा है और अष्टमी नवमी एक है, तो कई बच्चे जो हैं हमारे वो व्रत जो हैं वो रखे हुए हैं नवरात्रा में। ठीक है, Manish, Man Singh, Mahendra very good afternoon भाई, very good afternoon. Dasharath Ram Ram भाई, दशरथ राम राम। प्रेम सिंह गुड आफ्टरनून भाई, योगेश लता ओके गुड आफ्टरनून भाई, सबको वेरी गुड आफ्टरनून। आज की हम बात कर लेते हैं। देखिए ऐप की हमें बताने की आवश्यकता नहीं है, पर फिर भी हम आपको चर्चा बता देते हैं। इसमें मोबाइल ऐप जो है हमारा DAGUR'S ऐप, वो REET लेवल वन के लिए बारह सौ रुपये, REET लेवल टू एस एस के लिए साढ़े तेरह सौ और REET लेवल टू जो है SCIENCE मैथ के लिए इसमें पंद्रह सौ रुपये का अपना ऐप है DAGUR'S ऐप। ठीक है, आप इसका लाभ लें, ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमसे जुड़ें। गोलू राज जय हिंद भाई, Golu Raj, Meetu Singh good afternoon, Mohan Olania okay good afternoon, very good afternoon भाई। ठीक है, सारे बच्चे फटाफट से आसाएं आ जाएं, इसके बाद में हम सत्र आगे बढ़ाएंगे। राजस्थान POLICE का और PATWAR का आपको बताया है, नौ सौ रुपये का POLICE का है और PATWAR का साढ़े बारह सौ रुपये का है। ठीक है, और अब क्लास जो है वो हम आगे बढ़ाएंगे। आज की बारह बजे की किसकी है, GENERAL SCIENCE की। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस हम नए आपको लेके आए हैं और उम्मीद करता हूं आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे सही आंसर्स दें। अपना मेंटल जो टेस्ट है वो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा, और मेंटल टेस्ट भी कैसे लेना है, इसमें कैसे देना है क्वेश्चंस के आंसर ईमानदारी के साथ में। ठीक है, भीमाराम कई दिनों बाद आए हैं भाई भीमाराम। ठीक है, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून भाई। मान सिंह, अच्छा व्रत है क्या, कोई बात नहीं, कॉन्ग्रेचुलेशंस सबका। आपको पता है कि व्रत का जो उद्देश्य है वो एक उद्देश्य ये भी होता है कि बॉडी, ये हम ईश्वर की तो प्रार्थना करते ही हैं, साथ साथ हम जो बॉडी है उसका मेंटेनेंस भी हमारी बॉडी का व्रत के द्वारा होता है, ऐसा माना जाता है। तो स्वास्थ्य के लिए भी इसका बहुत बड़ा यूज होता है, ठीक है। आर के साहू, हेलो भाई, गुड आफ्टरनून। मान सिंह, ठीक है भाई, आगे बढ़ाएं क्या सत्र को, ठीक है। प्रश्नों से हम शुरुआत करते हैं और आज का हमारा पहला क्वेश्चन कौन सा है, बातें आपसे चलती रहेंगी हमारी। इमरान, गोलूराज, जय माता दी, गुड मॉर्निंग भाई इमरान, ठीक है। अब बात करते हैं हम इस सत्र के पहले क्वेश्चन की। पहला प्रश्न क्या है उसकी हम बात कर लेते हैं दोस्तों। और पहला प्रश्न मैंने स्क्रीन पर डाल दिया है, क्या क्वेश्चन है इसकी हम बात कर लेते हैं, कौन सा क्वेश्चन है, लेकिन हम बोर्ड से संबंधित कुछ कार्य जो है वो कर लेते हैं, ठीक है। प्रश्न क्या कह रहा है पहला, कॉकरोच, केंचुआ और शशक के उत्सर्जी अंग क्रमशः किस अनुक्रम में है? यानी क्रमशः दिया हुआ है तो भैया पहले कॉकरोच का आएगा, फिर केंचुए का और फिर कौन सा, शशक का, ठीक है। ऑप्शन क्या है, ऑप्शन में पढ़ देता हूं। पहला ऑप्शन है हमारा <clears throat> भीमाराम, बढ़िया भाई भीमाराम, आप कैसे हो? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, ठीक है। लूना, हाँ भाई गुड आफ्टरनून भाई, गुड आफ्टरनून। पहला ऑप्शन में पढ़ देता हूं, त्वचा, मेलपीघी नलिका और इसमें कौन है, वृक्क। दूसरा ऑप्शन है हमारा बी, मेलपीघी नलिका, नेफ्रिडिया और वृक्क। ये क्रमशः इसको ध्यान रखना है, कॉकरोच का पहले आएगा, केंचुए का उसके बाद में और शशक का उसके बाद। तीसरा ऑप्शन हमारा नेफ्रिडिया, मेलपीघी नलिका और वृक्क। चौथा ऑप्शन है हमारा नेफ्रिडिया, ये डी डिया लग गया है, ये थोड़ा एक्स्ट्रा जुड़ गया है, इसको मैं काट देता हूं, नेफ्रिडिया। इसके अलावा वृक्क और इसमें एक्स्ट्रा है, इसमें कौन सा, ग्रीन ग्रंथि, ठीक है। ये ऑप्शन में हमारा दिया गया है। चलो आंसर आने लगे क्या, मोहन ओलानिया ने दिया है बी, गोलूराज ने बी, भीमाराम ने बी दिया है। चलो देख लेते हैं, महावीर राजौरिया सी, गोलूराज ने बी दिया है। ये शशक क्या होता है पता है क्या, शशक किसे कहते हैं, खरगोश, कौन सा खरगोश, ठीक है। रैबिट जो है उसको हम शशक बोलते हैं। केंचुए को आपको पता है, इसे हम क्या बोलते हैं, अर्थवर्म। क्या बोला जाता है इसको, अर्थवर्म। हमने एक अर्थवर्म का क्वेश्चन भी डाला था, क्या डाला था हमने, वर्मी कंपोस्ट, वर्मी कल्चर के लिए इसको यूज लेते हैं हम। किसान मित्र का कहा था हमने इसको, और प्राकृतिक हल वाला भी कहा, किसको, अर्थवर्म को, ठीक है। कॉकरोच की बात करें हम, कॉकरोच तो ये क्या होता है, तिलचट्टा, घरों में भैया खूब मिलता है, ठीक है। कई जो व्यक्ति हैं वो डर जाते हैं कॉकरोच के द्वारा, ठीक है। ये भीमाराम ने कैसे रिटेक कर दिया, चलो कोई बात नहीं। राम बाबू सी, योगेश बी, मोनू नैनीवाल सी है क्या, ओके देख लेते हैं हम। देखो कॉकरोच का आपको पता है उत्सर्जी अंग पूछा है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन कौन सा है। अलग अलग जो जीव हैं उनके अलग अलग एक्सक्रीटरी अंग होते हैं। जैसे मानव की बात करें तो मानव का प्रमुख उत्सर्जी अंग कौन, किडनी या वृक्क होता है। लेकिन इसके साथ साथ उत्सर्जन और भी अंग होते हैं मानव के, कौन कौन से, लंग्स की बात करें तो यहां पे CO2 जो है उसको एक्सक्रीट करने का कार्य करता है। स्किन की बात करें, त्वचा, तो यूरिया का द्रव के रूप में, द्रव के साथ मिलाकर के एक्सक्रीशन करती है। ये अदर ऑर्गन्स हैं किसके, ह्यूमन के। ऐसे ही ये जीव दिए हैं, इनकी बात कर लेते हैं। तो देखो भैया कॉकरोच की बात अगर करें हम, ऑप्शन तो हम मैंने देख लिए सबके लगभग मिक्स्ड आ रहे हैं इसमें। ए भी आ रहा है, मान सिंह का, मोनू का सी, किचन में मिलता है क्या चीज, मान सिंह का ए, महावीर राजौरिया किडनी दिया है, ओके ओके ओके। देखो कॉकरोच का जो उत्सर्जी अंग है उसको हम कहते हैं मेल्पीजियन नलिका, मेल्पीघी नलिका बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मेल्पीघी नलिका, ठीक है। इसके बाद में हम केंचुए की बात करें, किसकी बात करें, केंचुए की बात करें, तो केंचुए का जो उत्सर्जी अंग है वो होते हैं नेफ्रीडिया। क्या होते हैं? नेफ्रीडिया होते हैं दोस्तों, ठीक है। और इन नेफ्रीडिया को हम वृक्कक के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? वृक्कक के नाम से। शशक या खरगोश की बात करें तो हमारे साथ आता है शशक या खरगोश, और ये किसके द्वारा, ये भैया किसके द्वारा, ये वृक्क के द्वारा क्या करता है, एक्सक्रीटरी पदार्थों को एक्सक्रीशन करता है, ठीक है। तो मिला लेते हैं, कॉकरोच पहले स्थान पे तो मेल्पीगी नलिका, दूसरे पर केंचुआ है तो नेफ्रीडिया, दूसरे पर नेफ्रीडिया और तीसरे पर क्या है, वृक्क, जो कि किसमें सही है, जो कि बी ऑप्शन में इसमें सही है। तो राइट ऑप्शन क्या है, राइट ऑप्शन बी वाले जो हैं वो बिल्कुल सही हैं, ठीक है। हरेंद्र यादव, हेलो भाई, हाँ भीमाराम कॉकरोच, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है। महावीर राजौरिया बी, मोनू, हाँ आपने दिया ऊपर, आपने आंसर दिया, बिल्कुल आपने आंसर दिया, तो बी वाले जो हैं वो बच्चे उनके राइट आंसर है भाई, ठीक है। ध्यान रखना है, ये कई बार अलग से स्पेशली क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी, क्या पूछता है वो, सीधा ही पूछता है इसमें क्या, कॉकरोच किसका, कॉकरोच किसके द्वारा उत्सर्जन का कार्य करता है, एक ही एक जीव को देकर के वो पूछ सकता है। तो आपको ध्यान रखना है मेल्पीजियन नलिका, इंसेक्ट जो होते हैं उनपे मेल्पीजी नलिकाएं पाई जाती हैं उत्सर्जी अंग के रूप में, ठीक है। यहाँ पे केंचुए की बात करें, अर्थवर्म की बात करें, तो आपको पता है केंचुआ किस में आता है, एनिलिडा संघ में आता है, और कॉकरोच किस में आता है, ऑर्थोपोडा संघ में, तो ये ध्यान रखना है आपको। और शशक की बात करें तो ये तो भैया हमारे साथ क्या, हमारे साथ आता है, ठीक है, यानी कॉर्डेट्स की बात करते हैं हम शशक के लिए, ठीक है भाई। भटकती आत्मा, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, अच्छा भाई, अच्छा ठीक है ठीक है। अनु कंवर प्रणाम भाई, अनु श्रीकांत भी अच्छा ऑप्शन दिया है, मान सिंह का गलत हो गया, ओके ओके ओके, कोई बात नहीं, अगली बार सही देना। Sameer Azmi, okay good afternoon भैया समीर, ठीक है। आगे बढ़े क्या, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बड़ा आसान है, दिमाग ही नहीं लगाना, आंख बंद करके जवाब इसका देना है आपको, ठीक है। मानव होते हैं, मानव किस प्रकार के प्राणी है वो आपको बताना है। ऑप्शन ए में यूरियोटेलिक, ऑप्शन बी में यूरिकोटेलिक, ये यूरिकोटेलिक है। ऑप्शन सी में है एमिनोटेलिक, ऑप्शन डी में है अमोनोटेलिक। ऑप्शन डी में क्या है, अमोनोटेलिक। फटाफट से आंसर दें, आंख बंद करके सभी का राइट आना चाहिए, सभी का आंसर कैसा आना चाहिए, राइट, ठीक है। आने भी लग गए, ओके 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 ओके, बिल्कुल। महावीर गोलूकर, प्रेम सिंह, इनका ए, भटकती आत्मा भी ए, महेंद्र आचार्य ए, लूना सोलंकी ए, रतन सिंह, भीमाराम ए, मान सिंह, गोलू, अच्छा हाँ गोलू ने दे दिया आंसर। रतन सिंह, रतन, भीमाराम, हाँ भाई हाँ भाई हाँ भाई, ओके ओके ओके, फटाफट से आंसर आंसर दें भैया। हरेंद्र, समीर, देवरा, ओके, मोनू, इमरान, अनु, ठीक है ठीक है, very good very good very good. देखो यूरियोटेलिक किसको कहा जाता है पता है क्या? जो प्राणी यूरिया का एक्सक्रीटरी मटेरियल के रूप में उत्सर्जन करते हैं। किसका उत्सर्जन? यूरिया का उत्सर्जन करें, उनको हमने क्या बोला? यूरियोटेलिक बोला। जो प्राणी यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करें, कौन यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करें, ठीक है, वो प्राणी यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। आपको पता है पक्षी और स्तनधारी वर्ग जो हैं वो किसमें रखा हमने? यूरिकोटेलिक में। किसकी बात की हमने? पक्षियों की बात की, बर्ड्स की बात की, और इसके साथ साथ में रेप्टाइल्स जो हैं, रेप्टाइल्स जिनको सरीसृप बोला जाता है, उनका उत्सर्जन इस, इसके द्वारा होता है। यूरिया का उत्सर्जन किसके द्वारा? मैमल्स जो हैं वो मैमल्स क्या करते हैं? यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। एमिनो अम्लों की बात करें, किसकी बात करें? अमोनोटेलिक और एमिनोटेलिक की बात करें तो यहां पर, यहां अमोनोटेलिक की बात अगर करते हैं तो ये अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। किसका? अमोनिया का, ठीक है। और अमीनोटेलिक की बात करें तो ये एमिनो अम्ल के रूप में पदार्थों का उत्सर्जन करते हैं, एमिनो अम्लों के रूप में। बात समझ आई क्या? अब मानव की बात करें तो डेफिनेटली क्या होगा? यूरिया का उत्सर्जन करेगा भैया मानव, इसीलिए इसको प्राणी को क्या कहा हमने? यूरियोटेलिक कहा, ठीक है। तो हमने कहा कि आंख बंद करके सही जवाब इसका आना चाहिए, तो सबका सही है, और बेशक इसमें कोई दो राय नहीं कि एक प्रश्न जो है वो बहुत इजी है, लेकिन आपको अन्य प्रश्न भी इसके साथ में ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसका मतलब इस टाइप का क्वेश्चन, इनमें से चारों टाइप के क्वेश्चन इसमें से बन सकते हैं, ठीक है। तो प्राणी के नाम पूछा जा सकता है, एग्जाम्पल आपको दे सकता है, इसके साथ साथ में सीधा ही वो ये पूछ सकता है कि ये प्राणी किस पदार्थ का उत्सर्जन करते हैं, ठीक है। कोई सा भी प्राणी उठा करके वो रख सकता है। तो आपको यहां पर ध्यान रखना है अमोनिया का उत्सर्जन, ठीक है। अमोनिया आपको तो जलीय जीवों में मछलियां जो आती हैं, कौन सी मछलियां? ये मछली जो हैं वो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। किसका उत्सर्जन करते हैं? अमोनिया का, ठीक है। इसके अलावा पायला, यूनियो, इनकी अगर बात करें हम, मोलस्का जो जीव हैं वो एमिनो अम्लों का उत्सर्जन करते हैं। किसका? एमिनो अम्लों का। पता है क्या कौन आता है मोलस्का में? कौन आता है? पायला है, ठीक है। इसके अलावा यूनियो है, सीपी है, क्या सीपी है, ठीक है। पर्ल ऑयस्टर का नाम सुना है क्या? सीपी क्या देने का? मोती, सीपी, ध्यान आ रहा हो तो ये सभी के सभी प्राणी क्या है? एमिनो एसिड्स का उत्सर्जन करते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े क्या?
ओके ओके, सबका सही है। हाँ भाई, हाँ भाई, मोहन सबको कॉन्ग्रेचुलेशन दे रहे हैं, लेकिन अब की बार बताओ किसको कॉन्ग्रेचुलेशन देना है वो यहां देखना है अगले प्रश्न में। क्या कह रहा है अगला प्रश्न दोस्तों? अगला प्रश्न कह रहा है उदकमेह रोग किस हार्मोन की कमी के कारण होता है? उदकमेह रोग किस हार्मोन की कमी के कारण होता है? ऑप्शन ए है इंसुलिन हार्मोन, दूसरा है इसमें वैसोप्रेसिन हार्मोन, तीसरा है इसमें एस्ट्रोजन हार्मोन और चौथा है इसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। कौन सा है? चेस्ट टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। किसकी वजह से उदकमेह रोग होता है? महावीर का आंसर शायद आ गया है। हाँ भाई, इसके साथ गोलू राज सही कह रहे हैं भाई, लाइक भी करना है आपको, शेयर भी करना है, लाइक भी करना है, ठीक है। महावीर राजौरिया का इंसुलिन, भीमाराम का ए, मान सिंह का ए इंसुलिन, महावीर का इंसुलिन है, राम बाबू का ए बी, हरेंद्र का बी, ओके ओके, भटकती आत्मा ए, मान सिंह, ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छा प्रश्न है, ठीक है, ए वाले ज्यादा हैं, मैं सबके कमेंट पढ़ रहा हूं, ठीक है। योगेश, लता ए, दिलीप, प्रेम सिंह, ओके सबका, हरेंद्र, टीनू, मीना, ओके भैया ए है टिन्नू का, ठीक है। माही सिंह, शुगर इंसुलिन, भीमाराम का, अच्छा भीमाराम ने दे दिया, ठीक है। समीर ने ये दिया है, रतन सिंह ने, लूना ने ए, राम बाबू, ठीक है ठीक है, ओके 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 ओके। बता देते हैं हम आपको। यहाँ पे देखिए, यहाँ थोड़ा सा इसमें आपको ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है वो मैं बता देता हूं। देखिए, हमने यहां पर एक इंसुलिन की बात की, इस हार्मोन की, इस हार्मोन की कमी से एक रोग होता है, इस रोग को हम कहते हैं मधुमेह रोग, और इस मधुमेह रोग को इंग्लिश में हम कहते हैं डायबिटीज। क्या बोला जाता है? डायबिटीज। कौन सा? इसको हम बोलते हैं मेलिटस। क्या बोला जाता है? डायबिटीज मेलिटस, ठीक है। ये इंसुलिन हार्मोन की कमी के कारण होता है। और आपको पता है इंसुलिन का सीक्रेशन कहां से होता है? पैंक्रियाज। किसकी बात करें हम? पैंक्रियाज। अग्नाशय ग्रंथि इंसुलिन हार्मोन का स्रावण करती है। मिश्रित ग्रंथि है तो हार्मोन भी स्रावित करती है और एंजाइम्स का भी सिक्रेशन होता है। मिश्रित ग्लैंड है कौन? पैंक्रियाज, ठीक है, वहां से सिक्रेट होता है। इसकी कमी से कौन सा मधुमेह रोग होता है, जिसको क्या कहते हैं हम? डायबिटीज मेलिटस, ठीक है। क्या होता है मधुमेह रोग में? रुधिर में शर्करा लेवल, शुगर लेवल क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। ये डायबिटीज मेलिटस कहलाता है। क्या कहलाता है? मेलिटस। ये पूरा नाम आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एस्ट्रोजन की बात करें और टेस्टोस्टेरोन की बात करें तो एस्ट्रोजन भैया कैसा है? मादा जनन हार्मोन है। कौन सा? मादा जनन हार्मोन, ठीक है। आपको पता है मादा जनन हार्मोन कौन कौन से होते हैं? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन।
जो कि द्वितीयक लक्षणों के लिए, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए क्या होते हैं, जिम्मेदार होते हैं। द्वितीयक लैंगिक लक्षण कौन? तो अगर हम बात करें महिलाओं में आवाज का पतला होना, स्तन ग्रंथियों का विकास होना, शरीर पर बालों का अभाव होना, इसके लिए जिम्मेदार। इसके अलावा ये टेस्टोस्टेरोन क्या है? नर जनन हार्मोन। क्या है? नर जनन हार्मोन। कहां से सीक्रेट होता है भैया? ये वृषण के द्वारा या वृषण ग्रंथियों से सीक्रेट होता है, ठीक है। और इसका सिक्रेशन कहां से होता है? एस्ट्रोजन का। इसकी बात करें तो अंडाशय ग्रंथियों द्वारा इसका सिक्रेशन होता है, ठीक है। और ये नरजनन हार्मोन टेस्टोस्टेरोन भी पुरुषों में द्वितीयक लैंगिक लक्षण जो भी हैं, जैसे आवाज का भारी होना पुरुषों का, शरीर पर बालों का विकास होना, इसके साथ साथ में दाढ़ी मूछों का आना, ये शरीर का सुडौल या मजबूत होना, सारे के सारे फैक्टर कौन से इसकी वजह से होते हैं भैया। तो ये दोनों तो दोनों क्या है, ये तो मानव के जनन हार्मोन है दोनों, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वैसोप्रेसिन की। <clears throat> इस वैसोप्रेसिन को एक अन्य नाम से हम जानते हैं, इसको कहते हैं हम एडीएच। और एडीएच की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है कभी कभी, कौन सा कौन सा है? एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन बोला जाता है इसको। क्या बोला जाता है? एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन, ठीक है। और इसमें एक बात बताया था हमने, संग्राहक नलिका, नेफ्रॉन हमने पढ़ाया था उस समय, एक नेफ्रॉन का डायग्राम बताया था, पिछला एक क्वेश्चन था उसमें हमने बताया था, और ये प्रश्न भी था कि एडीएच का सिक्रेशन कहां से होता है? संग्राहक नलिका के द्वारा इसका सिक्रेशन होता है। लेकिन ये कार्य बता देता हूं मैं, इसका कार्य क्या है इस एडीएच का, या इसी को हमने क्या कहा, वैसोप्रेसिन। इसका जो कार्य है वो जल का अवशोषण करना होता है। क्या करना होता है दोस्तों? जल का अवशोषण। संग्राहक नलिका से जल का अवशोषण कर लेगा भैया ये, ठीक है। लेकिन मैं तो ये कह रहा हूं कि इसकी कमी हो जाए, कमी हो जाए तो जल का अवशोषण नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये होगा, चलो मोहन ओलानिया, मनीष क्या बोल रहे हैं, लेकिन पहले क्वेश्चन को पूरा देख लो, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं इस क्वेश्चन में, और इतने सारे क्वेश्चन आए हैं कि लगभग इन हार्मोन से संबंधित जो है वो गलत प्रश्न नहीं होगा, ठीक है। यहाँ डायबिटीज की बात कर रहे हैं हम, और ध्यान रखना मैंने पहले भी एक बार डायबिटीज का एक क्वेश्चन आपको बताया था, लेकिन फोकस कर रहे हैं डायबिटीज पर। हमने एक डायबिटीज तो ये बताई है मेलिटस, इसको हमने बोला मधुमेह, लेकिन हमने तो कहा वैसोप्रेसिन कौन सा हार्मोन, एडीएच, कहां से सिक्रेशन, तो हमने कहा नेफ्रॉन की संग्राहक नलिका में सिक्रेशन होता है। और कार्य क्या है इसका? जल का अवशोषण। लेकिन मैंने तो ये कहा कि भैया ये कम हो गया, कम हो गया तो क्या होगा? जल अवशोषित नहीं होगा, और जल अवशोषण नहीं होगा यानी कि नेफ्रॉन क्या करता है, जब सिक्रेशन रक्त से अशुद्धियां छनकर आती हैं वाटर सहित, तो क्या करते हैं, इसमें पानी की जो बढ़ोतरी है वो उसमें हो जाती है, पानी भी आ, आ जाता है अतिरिक्त, तो क्या करता है, पुनरावशोषण की क्रिया होती है, पुनः अवशोषण होता है इस नेफ्रॉन में। और इस पुनरावशोषण में जल का अवशोषण कौन कर रहा है? ये एडीएच। अब एडीएच कम हो गया तो जल का अवशोषण भी कम हो गया, कम हो गया जल का अवशोषण, पुनरावशोषण कम हो गया, तो ये जो जल है नेफ्रॉन से, नेफ्रॉन से जो छनित कहां आया, संग्राहक नलिका में, संग्राहक नलिका से कहां जाएगा? वो सीधा एक किडनी के द्वारा कहां जाएगा? मूत्रवाहिनी, और मूत्रवाहिनी से मूत्राशय में। तो इसका मतलब ये हो गया कि वो जल पुनः अवशोषित नहीं होगा और मूत्राशय का जो थैला है वो भरता रहेगा। तब क्या होगा? तब बार बार प्राणी क्या करेगा? मूत्र त्याग के लिए जाएगा। इस रोग को जो ज्यादा मूत्र त्याग के लिए जाएगा, इस रोग को हम कहते हैं मूत्रलता रोग। और इस मूत्रलता रोग को ही हम इंग्लिश में एक नाम से जानते हैं, जिसे कहते हैं हम क्या? डायबिटीज इंसिपिडस। क्या बोलते हैं इसको हम? डायबिटीज इंसिपिडस, इंसिपिडस। ठीक है, समझ में आया क्या? और हिंदी में इस डायबिटीज इंसिपिडस को क्या कहते हैं हम? उदकमेह। क्या बोला जाता है? उदकमेह। तो इसका मतलब डायबिटीज इंसिपिडस कौन सा? उदकमेह। और डायबिटीज मेलिटस कौन सा? मधुमेह। तो मधुमेह तो इंसुलिन की कमी से, और डायबिटीज जो हमारा इंसिपिडस है या उदकमेह है वो किसकी कमी से? इस वैसोप्रेसिन या एडीएच हार्मोन की कमी से होता है। तो भैया राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है बी, वैसोप्रेसिन। ठीक है, <clears throat> कौन सा है? वैसोप्रेसिन। ये क्वेश्चन आप बार बार रिपीट करना, अगर किसी से कुछ छूट गया है तो समझ में आ गई के बाद दोबारा से वीडियो देखना है इसमें, और बहुत सारे प्रश्न जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मिलेंगे। ठीक है, दो डायबिटीज हो गई, कौन सी? एक तो मेली, इसको क्या कहते हैं? मेलिटस, दूसरा कौन सा? इंसिपिडस। मेलिटस को तो मधुमेह और इंसिपिडस को कौन सा? उदकमेह, जिसमें मूत्र त्याग ज्यादा या बार बार जाना पड़ता है या मूत्र का ज्यादा बनना होता है, वो कौन सा कहलाता है? उदकमेह रोग कहलाता है। इसको मूत्रलता और डायबिटीज इंसिपिडस के नाम से भी हम जानते हैं। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखो क्या है। <clears throat> देखिए अगला प्रश्न है, पेट की अम्लता दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। हाँ भाई, लाइक भी करना है, मान सिंह कह रहे हैं। ठीक है सीना, अच्छा आपने ऊपर नहीं दिया क्या आंसर, या लेट हो गई? चलो कोई बात नहीं। महावीर राजौरिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, श्रवण कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, चलिए इस प्रश्न का जवाब देना है। अच्छा स्क्रीनशॉट लेना, अच्छा साइड होना है क्या पिछले वाले में? ये लो, पिछले वाले में लो फटाफट से। वैसे तो आपका वीडियो में भी ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। ठीक है, ले लिया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। अगला प्रश्न देखो क्या है, पेट की अम्लता दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। पेट की अम्लता दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? यहां पे हम दे, देखते हैं, विरंजक चूर्ण का उपयोग किया जाता है ऑप्शन ए में। दूसरा ऑप्शन कह रहा है मैग्नीशियम ऑक्साइड के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, नीला थोते का यूज किया जाता है, और हरा कशिश जो है उसका हम यूज करते हैं। किसमें यूज कर रहे हैं? यहां पे अगर यूज की बात करें तो भैया यूज हम किसका कर रहे हैं? यूज हम इन पदार्थों में से किसका करते हैं? आपको पता है एसिडिटी, नाम सुना है क्या? एसिडिटी, एसिडिटी पेट में हो जाती है ना एसिडिटी। क्या होता है एसिडिटी? अम्लता बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है? अम्लता पेट की क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। इसी को हम कहते हैं एसिडिटी। ठीक है, अब आपको एक बात बता दें हम कि अम्लता बढ़ रही है तो पेट दर्द की शिकायत हो रही है, तो क्या करें हम? तो हम इस एसिड को कम करने वाला जो पदार्थ है वो हम ग्रहण कर सकते हैं और उसे ग्रहण करने के पश्चात हम पेट की अम्लता को दूर कर सकते हैं, यानी कि इसको न्यूट्रलाइज कर दे ऐसा पदार्थ हमें यूज लेना है। तो ऑप्शन आने लगे क्या? मानसिंह, गोलू, ओके, भीमाराम, हरेंद्र, महावीर, सबका भी है क्या? ठीक है, योगेश, मानसिंह, क्या कह रहा है पता नहीं मानसिंह तो, Ratan Singh, okay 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 okay, ठीक है ठीक है, हाँ भाई मॉडल पेपर है, फ्लोरिजेंस, बिल्कुल, महावीर, ठीक है, ओके ओके ओके। देखो यहां पे इसको हम कहते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। ये क्या बोला जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। ये मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहलाता है, ठीक है। और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का यूज जो है वो किस में लेते हैं हम? पेट की अम्लता दूर करने में लेते हैं। ये क्या करते हैं? विरंजक चूर्ण की बात करें तो कल हमारी बात खूब हुई थी इसमें, क्या करें हम? वस्त्रों और वस्त्र और जो हमारा पेपर कागज उद्योग है, कागज उद्योग, इस कागज उद्योग में और वस्त्र उद्योग में क्या करते हैं? विरंजन के लिए रूप में, विरंजन के रूप में इसका उपयोग लिया जाता है। नीले थोथे की बात करें, कॉपर सल्फेट की बात करें, इसको कॉपर सल्फेट बोला जाता है, सी यू एस ओ फोर, ठीक है। पांच इसमें जल के अणु भी होते हैं इस कॉपर सल्फेट में, पांच क्या होते हैं इसमें? जल के अणु, फाइव एच टू होता है कॉपर सल्फेट। आपको पता है बोर्डो मिश्रण इससे बनाया जाता है और कपड़ों को रंगने के लिए नीला रंग प्रदान होता है इसमें। रंग कैसा? नीला। अगर किसी में कपड़ों को, वस्त्रों को नीले रंग का रंगना है तो हम नीले थोथे का यूज करते हैं। हरा कशिश जो है, हरा कशिश, इसको हम कहते हैं F E S O four dot seven H two O. इस हरा कशिश इसको बोला जाता है फेरल, फेरस सल्फेट या आयरन सल्फेट इसको बोला जाता है। करते क्या है भैया, इससे हम यूज लेते हैं, क्या यूज लेते हैं? रुधिर बढ़ाने की दवा, रुधिर बढ़ाने की दवा बनाने में यूज लेते हैं, दवा बनाने में इसका क्या किया जाता है? यूज किया जाता है। किसका? इस हरा कशीश का, ठीक है। और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का यूज किसमें किया जाता है? इस एसिडिटी को दूर करने के लिए किया जाता है, जिसको हम मैग्नीशियम ऑक्साइड कहते हैं। क्या कहते हैं? मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। तो अब यहां पे आपको क्या होगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड इसका राइट आंसर होगा। तो लगभग भैया सबने आंसर सही दिया है, ठीक है, सबने आंसर सही दिया। ओके ओके, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े क्या? ठीक है, सुरेंद्र वर्मा, ठीक है भाई, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। देखो अगला प्रश्न क्या कह रहा है, फाउंटेन पेन की निब की टिप, फाउंटेन पेन की निब की टिप जानते हैं ना, निब जो होती है पेन की, पहले चला करते थे स्याही वाले पेन, उसमें निब देखा होगा आपने, उसकी टिप आगे का पॉइंट जो होता है वो टिप कहलाती है। बनाने में उपयोगी है, कौन सा पदार्थ है, कौन सा तत्व है जो उपयोगी है? पहला इसमें दे रखा है मोलिब्डेनम। क्या दे रखा है? मोलिब्डेनम। ये एम ओ छोटा है भैया, इसमें बड़ा हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है। दूसरा दे रखा है इसमें लेड, तीसरा दे रखा है टिन, और चौथा दे रखा है इसमें प्लेटिनम। चौथा कौन सा दे रखा है? प्लेटिनम। कौन सा पदार्थ है जो फाउंटेन पेन की निब इसमें बनाया जाता है? ठीक है, फटाफट से जवाब दें। हरेंद्र, भीमाराम, अच्छा देना भी प्रारंभ, ठीक है। हरेंद्र का सी, ठीक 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 ठीक। सुरेंद्र, महावीर, केशरी नंदन, समीर, महावीर, भीमाराम, राम बाबू, केसरी नंदन, ओके ओके, फटाफट से आंसर दें। कितना सी आ रहा है क्या? टिन। चलो एक बात आपको बतानी थी यहां पर मेरे को, यहां पे हम मोलिब्डेनम की बात करें, मोलिब्डेनम तो इसका यूज जो है वो किस में लेते हैं पता है क्या? फसलों में हम यूज लिया जाता है। किस में यूज लिया जाता है? फसल में हम यूज लेते हैं। बीजों का साइज बढ़ाने में इसको यूज लिया जाता है, बीज का आकार बढ़ाने में यूज, ठीक है, बीज का आकार बढ़ाने में उपयोगी होता है ये। कौन? मोलिब्डेनम, ठीक है। और उपयोगी स्पेशली अगर हम बात करें तो सेम की बात करें, मटर की बात करें, एग्जाम्पल अगर हम बात करें सेम, मटर की बात करें, टमाटर की बात करें, तो इनके बीज बढ़ाने के लिए इसको क्या किया जाता है? इस मोलिब्डेनम को यूज लिया जाता है। लेड की बात करें तो इसमें कई मिश्र धातुएं बनाने में इस लेड या शीशे का हम उपयोग करते हैं, ठीक है। मान सिंह, मुकुल, गोलूराज, गोलूराज का डी है और मान सिंह का सी, ओके ओके। भीमाराम आपने आंसर नहीं दिया क्या? अच्छा सी दिया था आपने, ओके। सपना यादव ने डी नहीं होगा, सपना कह रही है डी नहीं होगा, हाँ तो क्या होगा फिर सपना, ये भी बता दो। चेतना गुड नून भाई, चेतना लेट हो गई, ओके। सीना, ये पता नहीं कहां से क्वेश्चन लेके आ रही है सीना तो भाई, ठीक है। टिन की बात करें तो आपको पता है लेड और टिन दोनों का हम मिश्र धातुओं में यूज लेते हैं, ठीक है। किसमें यूज लेते हैं? मिश्र धातुओं का। मोनू, अभिषेक, हेलो भाई अभिषेक, मान सिंह, भीमा, हाँ भीमाराम आपने दे दिया शायद ऊपर। आशा, क्या कौन सा आंसर दिया आपने आशा? सपना का सी, ओके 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 ओके। देखो यहां पे हमने कहा कि ये तो एलॉयज जो हैं वो अलॉयज बनाने में हम इनका यूज लेते हैं, ठीक है। किनका? इस सॉरी लेड और टिन की बात कर रहे थे हम, किसकी बात कर रहे थे? लेड और टिन की। तो इसमें क्या, इसमें अलॉयज बनाने में हम यूज लेते हैं। अब बचा क्या? प्लेटिनम। प्लेटिनम की कल चर्चा हुई थी हमारी, आपको ध्यान हो तो। प्लेटिनम में हमने बताया था, इसको हमने क्या नाम दिया था, इसको एक तत्व, इसको एक नाम दिया था हमने, क्या नाम दिया था उसकी हमने बात की थी। तो प्लेटिनम को हम सफेद सोना कहते हैं भैया। क्या कहा जाता है? सफेद सोना। बहुत महंगी धातु है, सबसे महंगी धातु भी है ये, महंगा तत्व, महंगी धातु, ये महंगी धातु भी है भैया। कौन? ये प्लेटिनम महंगी धातु है, ठीक है। और इसको एक नाम और दिया था हमने, क्या नाम दिया था? एडम उत्प्रेरक भी कहते हैं। किसको? इस प्लेटिनम को। किसको? इस प्लेटिनम को। और इस प्लेटिनम से इस फाउंटेन पेन की निब की टिप बनाने में भी इसका प्लेटिनम का यूज लिया जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा सफेद सोना, व्हाइट गोल्ड। बिल्कुल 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 बिल्कुल, गुंजाइश ही नहीं है भैया कहीं। महंगी धातु, बिल्कुल बिल्कुल। कहीं ऐसा तो नहीं सोना आपको ध्यान आ रहा हो, सोने से भी महंगा धातु है, ठीक है। क्या है? सोने से भी महंगी धातु है, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़े क्या? अगला क्वेश्चन क्या है देखो, अगला प्रश्न हम बता देते हैं आपको। अगला प्रश्न है, अग्नि बम, अग्नि बम तथा धूम बम, धूम्र बम, अग्नि बम तथा धूम्र बम बनाने में जिसका उपयोग होता है वह है, किसका हम उपयोग इन बम्स बनाने में किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन में बोल देता हूं आपको। पहला ऑप्शन है सोडियम, दूसरा है इसमें स्कैंडियम, तीसरा है पोटेशियम और चौथा है ओजोन। किसका हम यूज लेते हैं, किसका यूज लेते हैं हम बम बनाने में? आशा शर्मा डी। अच्छा गोल्ड की चेन है, सुरेंद्र वर्मा कह रहे हैं, वेरी गुड भैया, फटाफट से आंसर दें। हाँ गलत तो हो ही गया भैया, राजेश मथुरा से। ओके, कृष्ण भगवान की नगरी है मथुरा भाई, ठीक है, पूरा ब्रज क्षेत्र है और ब्रज क्षेत्र के आसपास से ही मैं हूं। आशा शर्मा ओके ओके, मोहन ठीक है, सीना हाँ हाँ ठीक है, अब आंसर दो इसका। सी आ रहा है ज्यादातर अंत, आ, इसका, हाँ सी, महेंद्र रतन ठीक है ठीक है, लूना का सी है, आंसर नहीं आया, ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके। चलिए कौन सा होता है? सोडियम विस्फोटक धातु है, आपको पता है वायु के साथ क्रिया करता है, पानी के साथ में विस्फोट करता है, ठीक है, काफी क्रियाशील धातु भी है। स्कैंडियम की बात करें तो किस नंबर पे आता है? पोटेशियम की बात करें, ओजोन की बात करें तो ये ओजोन परत जो है, जो यूवी रेज को रिफ्लेक्ट करती है, परावर्तित कर देती है, आने नहीं देती पृथ्वी पर, वो कार्य इसके द्वारा किया जाता है। और आपको मैंने बताया था पोटेशियम, किसकी बात की थी हमने? पोटेशियम की। तो पोटेशियम का जो यूज है वो किस में किया जाता है? इस अग्नि बम बनाने में किया जाता है। किस में किया जाता है? अग्नि बम बनाने में किसका उपयोग? पोटेशियम धातु का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो सी जो है वो सभी बच्चों का लगभग सही आंसर है, तो इसमें ज्यादा हम मेहनत नहीं करने वाले, ठीक है।
ओके, अच्छा लूना भी मथुरा से, ओके ठीक है। हाँ मैंने तो ब्रज क्षेत्र बोला था, तो ब्रज क्षेत्र काफी बड़ा क्षेत्र है भैया, वहां पे मथुरा आपका वृंदावन ये सारा ब्रज क्षेत्र में आता है। इसके साथ में भरतपुर का बहुत सारा जो एरिया है वो भी ब्रज क्षेत्र में आता है। चेतना ने सी अब दिया है क्या? अरे अब तो क्वेश्चन उलट दिया, नया क्वेश्चन देखो, अब इसका आंसर देना है आपको। हवाई जहाज की बॉडी बनाने में उपयोगी है, हवाई जहाज की बॉडी किसके द्वारा बनाई जाती है? ऑप्शन में पढ़ देता हूं, मैग्नालियम, दूसरा है जिंक अमलगम, तीसरा है स्टील, चौथा है इसमें पीतल। किसके द्वारा हवाई जहाज की बॉडी बनाई जाती है? ठीक है, फटाफट से आंसर दें। सुरेंद्र, अच्छा दातारामगढ़ से हैं, हाँ ठीक है, तो ठीक है, फटाफट से आंसर दें। चलिए आंसर क्या है इसका? हवाई जहाज की बॉडी बनाने के काम आती है। आपको पता है जिंक और यहां पे मरकरी की बात करें, एच जी जिसको बोला जाता है, किसकी बात करें हम? मरकरी। पारद या अमलगम, अमलगम जो होते हैं उन अमलगम में मरकरी का होना आवश्यक है। किसका होना आवश्यक है? मरकरी का। तो इसका मतलब एच जी जहां होगा वो क्या बनाएंगे? अमलगम बनाएंगे। क्या बनाएंगे? अमलगम, ठीक है। और जब जिंक इसके साथ में क्रिया करता है या जिंक की जो मिक्सचर है वही क्या कहलाता है? जिंक अमलगम कहलाता है। स्टील काफी कठोर है, इसके अलावा हमें पता है बर्तन वगैरह है वो बनाने के काम आता है। पीतल का उपयोग हम एक अच्छी एक तरह से मिश्र धातु है पीतल, बर्तन बनाने में यूज लेते हैं, अन्य कई जगह हम पीतल का इसमें यूज लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? मिश्र धातु है। मैग्नालियम जो होता है, मैग्नालियम ये मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम इसका मिक्सचर है। किसका मिक्सचर है? मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम इस मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम के मिक्सचर के द्वारा क्या बनाते हैं हम? हवाई जहाज की बॉडी बनाने के काम में हम इसको लेते हैं। तो ये मिक्स्ड आंसर भैया सबका है, ए और बी में इसमें कई बच्चों ने बी दिया है और कई ने ए दिया है। तो बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ अभिषेक बिल्कुल, क्या है इसमें राइट आंसर? मैग्नालियम होगा। क्या होगा? मैग्नालियम, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है मैग्नालियम के बारे में। लेकिन मैं एक बात और बता देता हूं मैग्नालियम के साथ में यहां पर एक और होता है ड्यूरालियम, और हल्के और मजबूत जो एक तरह से बॉडी है उसको हम यूज लेते हैं किसको? इस ड्यूरालिनियम में, ठीक है। ड्यूरालियम जो है उसका मिक्सचर किसका है ये मैं आपको बता देता हूं किस किस के द्वारा इसका उपयोग किया जाता है बनाने में। तो एल्यूमिनियम की बात करें, कॉपर की बात करें, मैग्नीशियम की बात करें, इनका मिक्सचर क्या कहलाता है? ड्यूरालियम लियम कहलाता है। ये थोड़ा सा आप देख लेना, इसको नोट कर लेना, मैंने आपको इसमें लिखा देता हूं किस किस की बात करें हम। तो यहां पर हम तीन यहां पर तत्वों की बात करते हैं। एक तो हम किसकी बात करते हैं? एल्यूमिनियम की, इसके अलावा मैग्नीशियम की हम बात कर लेते हैं, इसके अलावा हम किसकी बात करें? कॉपर की बात करें। तो सभी के सभी क्या है, ये ड्यूरालियम जो है वो बनाया जाता है। और हल्का और मजबूत बॉडी, हल्की व मजबूत बॉडी बनाने में इसका क्या किया जाता है, यूज लिया जाता है, ठीक है। ये भी एक तरह से क्या है, मिक्सचर है। लेकिन हम हवाई जहाज की जो बॉडी है वो किसके द्वारा बनाते हैं, मैग्नालियम के द्वारा बनाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ओके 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 ओके, आगे बढ़ें क्या? अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से सर्वाधिक क्रियाशील धातु है। सबसे ज्यादा क्रियाशील धातु इनमें से आपको बतानी है, कौन सी क्रियाशील धातु है। ऑप्शन में पढ़ देता हूं। ऑप्शन ए कह रहा है पोटेशियम, दूसरा कह रहा है सोडियम, तीसरा है इसमें कौन सा कैल्शियम, और चौथा है मैग्नीशियम। कौन सी सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा सक्रिय धातु है? फटाफट से आंसर दें। पापा की परी, नमस्कार भाई, आज तो ये बहुत दिनों में आई है पापा की परी, हैं, पहले क्लास लिया करती थी काफी दिन पहले, कम से कम मेरी तो SCIENCE की काफी दिन में ली है इसने। ओके ओके ओके, आदित्य कह रहे हैं अभी पूजा से, हाँ भाई आज की पूजा भी है तो इस वजह से कई बच्चे जो है हमारे जुड़ नहीं पा रहे, कोई दिक्कत नहीं। अरे क्यों कर रहा है मोहन अनशन, क्यों कर रहा है? मैंने पूछा है सर्वाधिक क्रियाशील धातु, आंसर दो फटाफट से। राजेश ने भी दिया है, रतन, लूना, रतन, ठीक है, इन्होंने ए दिया, केशरी नंदन, ठीक है, हम्म राजेश, हाँ ठीक है, sodium, okay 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 okay, ठीक है ठीक है ठीक है। आपको एक बात बता दूं, आपने एक शब्द सुना होगा सक्रियता श्रेणी, नाम सुना है क्या? सक्रियता श्रेणी, ठीक है। इस सक्रियता श्रेणी में क्या होता है, अधिक क्रियाशील धातु से कम क्रियाशील धातु की ओर हम क्या बनाते हैं, एक श्रेणी बनाते हैं। इनमें से हम एक श्रेणी यहां बना देते हैं आपको, पोटेशियम की, सोडियम की, इसके अलावा कैल्शियम की, इसके अलावा हम किसकी बात करें, मैग्नीशियम की। इसके बाद में आयरन और अन्य जो धातुएं हैं वो आती हैं। यहाँ पे आयरन की बात कर लें हम, लेड की बात कर लेते हैं, पीबी की बात कर लेते हैं, इसके अलावा हम हाइड्रोजन की बात करें, कॉपर की बात करें, मरकरी की बात करें, कॉपर की बात करें, मरकरी की बात करें, ये जो हैं तत्व सभी के सभी ये क्या है, एक ऑर्डर में मैंने इसको व्यवस्थित किया है। और इसके अलावा हम सिल्वर की बात करें, एजी की बात करें और हम गोल्ड की बात करें जिसको हम एयू बोलते हैं, ठीक है, ये सारी की सारी एक मैंने श्रेणी बना दी और ऊपर से नीचे की ओर इसमें क्या बना दिया मैंने, तीर का निशान, ठीक है। पहले ये श्रेणी है, उसके बाद में ये श्रेणी है। ये श्रेणी कहलाती है सक्रियता श्रेणी, यानी कि अधिक क्रियाशील धातु से कम क्रियाशील धातु की ओर इनको हमने क्या कर दिया, एक ऑर्डर में जमा दिया, एक श्रेणी बना दी, वही सक्रियता श्रेणी है। और यहां पर हमने के को क्या कहा, सर्वाधिक सक्रिय। कौन सी सक्रिय, सर्वाधिक सक्रिय, ठीक है। और इस श्रेणी को हम आगे भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन यहां तक की श्रेणी हमें ऑर्डर में हमने ये लिख दी है, ठीक है। अब यहां पे देख लो आप, सर्वाधिक सक्रिय कौन सी है, सबसे कम, इसके आधार पर अगर पूछा जाए, चार तत्व देके पूछा जाए तो हम यहां पर बता सकते हैं किसकी है, ठीक है। तो पूछ रहा है वो सर्वाधिक क्रियाशील, तो सर्वाधिक क्रियाशील तो कौन सा है, पोटेशियम। तो राइट आंसर तो क्या है दोस्तों इसका, पोटेशियम। लेकिन वो पूछता कि इन चारों तत्वों में सबसे कम किसकी क्रियाशीलता है या कौन सी सबसे कम सक्रिय धातु है, इसकी अगर बात यहां पर करता तो हम किसकी बात करते, डेफिनेटली किसकी बात करते हैं हम, यहां पर मैग्नीशियम की बात करते तो चारों में, चारों में सबसे कम सक्रिय, सबसे कम सक्रिय, ठीक है, बात समझ आई क्या? तो यहां पर इन चारों में सबसे कम सक्रिय कौन? मैग्नीशियम। ये एक मैंने ऑर्डर से जमाया है, तो पोटेशियम, उसके बाद में सोडियम, उसके बाद में कैल्शियम, उसके बाद में मैग्नीशियम, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो डेफिनेटली इसका आंसर क्या होगा? पोटेशियम होगा। लेकिन अन्य जो क्वेश्चंस हैं हमारे वो इस सक्रियता श्रेणी से आ सकते हैं, तो ये ऑर्डर जो है वो आपको याद रखना है। कौन सा ऑर्डर? इस क्रियाशीलता के आधार पर तत्वों को क्या करना, व्यवस्थित करना, अधिक क्रियाशीलता से कम क्रियाशीलता की ओर, जिसको हमने क्या बोला, सक्रियता श्रेणी, ठीक है। आगे बढ़े क्या? आगे बढ़े क्या? हाँ भाई हाँ, ठीक है आदित्य, आपने सोडियम देखा, सोडियम नहीं है, सोडियम उसके बाद आता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ओके ओके ओके, कमेंट नाम नहीं ले रहा, लेकिन समय के वजह से मैं आपका नाम यहाँ पे बोल नहीं रहा, ठीक है। ओके ओके, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े क्या? अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है चिली साल्ट पीटर कहलाता है, किसको हम चिली साल्ट पीटर कहते हैं? जल्दी से फटाफट आंसर देना, ऑप्शन में पढ़ देता हूं आपको। मैग्नीशियम कार्बोनेट, दूसरा इसमें सिल्वर नाइट्रेट, तीसरा इसमें सोडियम नाइट्रेट और चौथा इसमें कौन सा, कॉपर सल्फेट। चौथा कौन सा है? कॉपर सल्फेट। इन सब के बारे में बताना है भैया चिली साल्ट पीटर किसको कहा जाता है, ठीक है, चिली साल्ट पीटर किसे कहा जाता है? यहां पर फटाफट से बताएं आंसर, फिर उसके बाद में हम बात करेंगे। देखो magnesium carbonate, sodium carbonate, sodium nitrate, AG, silver nitrate, copper sulphate, इनकी बात करें तो बार बार हमने इसका उपयोग आपको बताया है कॉपर सल्फेट का। नीला थोथा, ब्लू विट्रियोल किसे कहा जाता है? तो वो तो भैया ये है बोर्डो मिश्रण, ध्यान आ रहा है, नीला रंग वो भी ध्यान आ रहा है। भी आंसर आने लगे क्या? ओके ओके, हम्म, PHYSICS भी होगी, सभी क्वेश्चंस डालेंगे इसमें, ठीक है, आने लग जाएगी PHYSICS भी। बी सबका आ रहा है, बी कौन सा है? सिल्वर नाइट्रेट। अरे क्या कर रहे हो आप, सिल्वर नाइट्रेट नाम सुना है क्या इसका? क्या है ये? ये तो लूनर कास्टिक है और इसका एक ही उपयोग आपको ध्यान रखना है इसमें से लूनर कास्टिक का। और पूछा क्या जाता है? अरे पूछा क्या जाता है? पूछा यह जाता है कि भैया चुनाव के समय अमिट स्याही काय से बनाई जाती है? तो हम कहेंगे सिल्वर नाइट्रेट या लूनर कास्टिक से। तो डेफिनेटली क्या होगा, ये तो गलत है, मैग्नीशियम कार्बोनेट का इसमें यूज नहीं लेते, ठीक है। कॉपर सल्फेट का तो अभी यूज बताया, बोर्डो मिश्रण पदार्थों को नीला रंग प्रदान करने में इस ब्लू विट्रियोल या नीले थोथे का उपयोग किया जाता है। क्या बोला हमने इसको? नीला थोथा, तोता नहीं है, थोथा है। क्या है? थोथा, जिसको हम क्या कहते हैं इंग्लिश में? ब्लू विट्रियोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? ब्लू विट्रियोल, ठीक है। इस नीले थोथे को बड़ा यूज है भैया नीले थोथे का, ठीक है। इसके अलावा हम प्लेटिंग में, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में यूज लेते हैं इस नीले थोथे का, ठीक है। तो फिर क्या चिली साल्ट पीटर कौन? Sodium nitrate. Sodium nitrate जो है वो चिली साल्ट पीटर है। तो भैया यहां पे आंसर जो है वो बी नहीं होकर के कौन सा है? सी है। चेतना और भीमाराम, इन्होंने भैया सी दे दिया है। ओके ओके, तो बी वाले बच्चे क्या हैं इसमें? गलत हैं। किसमें? चिली साल्ट पीटर में, ठीक है। इसके अलावा एक यूज भी हमने बताया था इसका, इस सोडियम नाइट्रेट का यूज की बात करें हम, इसके उपयोग की बात करें तो खाद बनाने में यूज होता है इसका। किसका? खाद बनाने में। इसके अलावा नाइट्रिक एसिड बनाने में, कौन सा अम्ल बनाने में? नाइट्रिक एसिड बनाने में, एच एन ओ थ्री बनाने में इसका यूज होता है। किसका? सोडियम नाइट्रेट या चिली साल्ट पीटर का। किसका? सोडियम नाइट्रेट या चिली साल्ट पीटर का। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े क्या? Okay okay okay. आशा शर्मा तो भैया हंस रही है। आंसर दिया कि नहीं आपने आशा? हाँ, मान सिंह का गलत हो गया। ओके ओके ओके, सी दिया था क्या? ठीक है, अच्छी बात है। अगला प्रश्न देखो क्या है, हर्ष कुमार। चलिए अगला प्रश्न देखो क्या कहलाता है, झूठा सोना कहा जाता है। किसको झूठा सोना कहा जाता है? झूठ बोलता है इसलिए कहा जाता है क्या? देखना है किसको कहा जाता है। कॉपर पायराइट, दूसरा है इसमें आयरन पायराइट, तीसरा है इसमें मेलेकाइट ग्रीन और चौथा है इसमें सीडेराइट। किसको झूठा सोना कहा जाता है इसकी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। कॉपर पायराइट आपको ध्यान हो तो मैंने एक क्वेश्चन में बताया होगा, C U F E S two, ये इसका सूत्र है और ये एक कॉपर का अयस्क है। सर्वाधिक जो कॉपर है वो कॉपर पायराइट से प्राप्त की जाती है। सर्वाधिक कॉपर, सर्वाधिक कॉपर किस अयस्क से प्राप्त की जाती है? किस अयस्क से प्राप्त की जाती है? कॉपर पायराइट से, ठीक है। आयरन पायराइट की बात करें तो इसको हम कहते हैं F E S two, F E S two, और ये किसका है? ये आयरन का अयस्क है, आयरन का सल्फाइड युक्त या सल्फर युक्त अयस्क है, ये कॉपर का सल्फाइड युक्त अयस्क है, ठीक है। मेलेकाइट ग्रीन की बात करें तो दो पदार्थ इस मेलेकाइट ग्रीन में होते हैं, कौन कौन से होते हैं इसकी हम बात कर लेते हैं। तो एक तो इसमें कार्बोनेट युक्त होता है, एक इसमें होता है जल वाला, ठीक है। कौन सा होगा इसकी हम बात कर लेते हैं। तो देखो कॉपर का एक तो कौन सा है C U C O three carbonate युक्त अयस्क, और कौन सा है ओ एच का होल ट्वाइस, ये मेलेकाइट ग्रीन है। और ये मेलेकाइट ग्रीन जो है ये भी किसका अयस्क है? कॉपर का ही अयस्क है। किसका अयस्क है? कॉपर का अयस्क। सीडेराइट की बात करें तो ये F E dot C O three, ठीक है, ये किसका अयस्क है? आयरन का अयस्क है। किसका अयस्क है? आयरन का अयस्क। कभी कभी सूत्र पूछ लेता है भैया किसके? सीडेराइट के, मेलेकाइट ग्रीन के, ध्यान रखना है। तो ये किसका? ये तो किसका है? ये कॉपर का अयस्क है। कौन सा? Malachite green. ये सीडेराइट किसका है? ये आयरन का अयस्क है। और आयरन का भी कैसा? कार्बोनेट युक्त अयस्क है। तो फिर सल्फाइड युक्त अयस्क कौन सा? एफ ई एस टू यानी आयरन पायराइट सल्फाइड युक्त किसका? आयरन का अयस्क है, ठीक है। लेकिन हमारा प्रश्न तो यह है भैया इनमें से झूठा सोना किसको कहा जाता है, ठीक है। तो यहां पे ऑप्शन आए क्या? बी, राजेश का एफ ई।
अच्छा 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 अच्छा, ए होगा, बी होगा, हर्ष कह रहे हैं, आशा का बी, मोहन, मोहन का तो पता नहीं फोन भेज दिया उसने तो, समीर का बी, ठीक है। ए बी में चक्कर है, नीचे तो नहीं जा रहे, सी और डी की तरफ नहीं जा रहे। ओके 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 ओके, ठीक है। आयरन पाइराइट को झूठा सोना कहा जाता है। कैसा कहा जाता है? झूठा सोना। फॉल्स हमारा कैसा है? फॉल्स हमारा कैसा है इसमें? गोल्ड कहलाता है। कौन? आयरन पाइराइट, ठीक है। और आयरन पाइराइट है क्या? कॉपर का क्या है एक, सॉरी आयरन का क्या है एक अयस्क है, वो भी कैसा? सल्फाइड युक्त अयस्क। तो हम यहां पर यह ध्यान रखना है कि अयस्कों से संबंधित जो प्रश्न है वो ये पूछे जाते हैं कि भैया अयस्कों का नाम कौन सा है, ठीक है, इनमें से कौन सा अयस्क किस तत्व का है। दूसरा ये पूछा जाता है कि फॉर्मूला क्या है। यहां पे हमने बताया आयरन पायराइट, मेलेकाइट ग्रीन, इनके फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं। एक बात और पूछी जाती है कि नाम देकर के वो पूछता है कि निम्न में से सल्फाइड युक्त अयस्क कौन, निम्न में से कार्बोनेट अयस्क कौन, ठीक है, ये इसमें पूछा जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। निम्न में से ऑक्साइड युक्त अयस्क कौन, जैसे हम हेमेटाइट की बात करें, मैग्नेटाइट की बात करें, तो ये आयरन के ऑक्साइड युक्त अयस्क हैं। Fe2O3 किस क्या बोला जाता है? हेमेटाइट। Fe3O4 क्या बोला जाता है? मैग्नेटाइट। तो ये ऑक्साइड युक्त अयस्क हैं किसके? आयरन के। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कई सारे क्वेश्चन इस आ, किसमें से ध्यान रखने हैं? इस अयस्कों से ध्यान रखने हैं, किससे? ओर्स या अयस्कों से, ठीक है। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है हमारा। अगला प्रश्न कह रहा है मोती की रासायनिक संरचना, मोती की रासायनिक संरचना है क्या है? मोती की रासायनिक संरचना आपको पता है सीप जो है मोती, उससे प्राप्त होता है सीप से, ठीक है। और मोलस्का जो संघ है, इन जो नॉन कार्ड जो हमारा हम जो जीव हैं उनको हम विभक्त करते हैं किसके आधार पर? किसके आधार पर? हम वर्टिब्रेटा और इनवर्टिब्रेट्स में इनको विभक्त करते हैं, ठीक है, नोटोकॉर्ड के आधार पर। जिनमें नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती इनको इनवर्टिब्रेट्स बोला जाता है, ठीक है। बात समझाई क्या? तो उन नॉन कॉर्डेटा की अगर हम बात करें तो नौ संघ है हमारे, प्रोटोजोआ से लेकर कौन सा इकाइनोडर्मेटा तक, उसका एक संघ है कौन सा? मोलस्का। मोलस्का का एक सदस्य है कौन सा? सीपी। सीपी सदस्य है भैया। और सीप या सीपी जो है वो क्या देती है? मोती। लेकिन हम तो ये पूछ रहे हैं वो मोती काय की बनी है? ऑप्शन ए है कैल्शियम कार्बोनेट, ऑप्शन बी है कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट, सी ऑप्शन है कैल्शियम क्लोराइड और डी ऑप्शन है इसमें कौन सा? कैल्शियम सल्फेट। किसके द्वारा? आंसर बी आ रहा है भैया, सी भी आ रहा है, मुकेश का, आशा का बी, सपना बी, भीमाराम, मुकेश सी। अच्छा बी और सी आंसर आ रहे हैं, कैल्शियम कार्बोनेट, ओके, सपना, मुकेश, ठीक है, गोलूराज बी, आशा का B, Mansingh B, okay okay okay, ठीक है। देखो मोती जो है वो एक तरह से चट्टान का ध्यान रखना है आपको, और चट्टान काय की बनी है भैया? चौक काय का बना है भैया? तो कैल्शियम कार्बोनेट का ये निर्माण होता है, ठीक है। लेकिन इसके साथ एक चीज और ध्यान रखनी है आपको, किसकी बात करें हम? स्टोन की। और स्टोन कैसा? नाम सुनाएंगे पथरी।
और पथरी कहां, अगर हम मानव की बात करें तो किस में पाई जाती है, तो यहां पे किडनीज की बात कर लें या हम किसकी बात करें, गॉल ब्लेडर पित्ताशय की बात कर लें, तो वहां पे पथरी होती है। और पथरी जो होती है वो काय की बनी है, कैल्शियम ऑक्जेलेट। कौन सा है, कैल्शियम ऑक्जेलेट। बहुत बार पूछा गया है, दोनों ही ये पूछे जाते हैं। ऑक्सेलेट, ये कैल्शियम ऑक्जेलेट की बनी होती है पथरी, ठीक है। और कैल्शियम कार्बोनेट की कौन, ये मोती कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ध्यान रखना है। तो डेफिनेटली राइट आंसर क्या होगा, बी नहीं, यहां पे A is the right answer, ठीक है। तो बी और ए में जो कंफ्यूजन है, सी में भी था इसमें। अभिषेक कह रहे हैं किडनी में, गलत हो गया सीना का, बिल्कुल बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, इतना जोर से नहीं रोना है, अगले प्रश्नों का सही जवाब देना है। एक अंतिम प्रश्न और हम आपको करा देते हैं और इसके बाद में राहुल जी जो हैं वो तत्पर क्लास लेंगे हमारी पॉलिटी की, और वहाँ से शुरुआत होगी और सभी बच्चे जमे रहें और लेते रहें क्लास को, जो हमारी लाइव सेशन की चल रही है सारी क्लास को अटेंड करें, ठीक है। लाइव क्लास में अब राहुल जी रहेंगे तो पॉलिटी भी हमें लेनी है, ठीक है। तो ये आ गया, अब सबका आ गया, चेतना, आशा, अभिषेक, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके। ये मान सिंह का शायद गलत हो गया, कोई बात नहीं, अगले प्रश्न में आपको सही जवाब देना है, ठीक है। प्रश्न क्या कह रहा है यहां पर, अति मुलायम खनिज टाल्क, सोप स्टोन इस टाल्क को बोला जाता है या टेल्क बोला जाता है, हम जनरली इसको टेल्क भी बोलते हैं। सुना है क्या, टेलकम पाउडर, पाउडर लगा के क्या होता है पता है क्या है? कई लोग तो पाउडर लगाते हैं खूबसूरती बढ़ाने के लिए, हैं? हाँ भाई, पाउडर का उपयोग किसमें किया जाता है, खूबसूरती बढ़ाने में। चलो अब वो ये पूछ रहा है कि भैया जो अति मुलायम खनिज टैल्क है, या इसको हम पाउडर एक तरह से हम हमारी देसी भाषा में बोलते हैं जिसको सोप स्टोन बोला जाता है, वो मुख्यतः क्या है, ठीक है। ऑप्शन में पढ़ देता हूं, इसमें मैग्नीज सिलिकेट ऑप्शन इसमें हमारा अगला है, इसमें सोडियम सिलिकेट ऑप्शन अगला है, इसमें सोडियम फॉस्फेट, और नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें डी जो ऑप्शन है वो मैग्नीशियम सिलिकेट है। कौन सा है, मैग्नीशियम सिलिकेट, ठीक है। किसके द्वारा, यहां पे पूछा गया है कि भैया मुलायम जो खनिज है वो कौन सा होता है, इनमें से आंसर देना, फटाफट से दें। डी आ रहा है मुकेश का, बी भीमाराम, चेतना का बी। ओके, अंतिम प्रश्न है, आज की विदाई इसके बाद में होगी, ठीक है। हाँ नहीं नहीं लगाते हैं, सपना पूछ रहे, पाउडर नहीं लगाते हैं, लगाते तो हैं, पर मैं ये नहीं कह रहा कि भैया केवल खूबसूरती बढ़ाने के लिए लगाया जाता है, ठीक है। हाँ पाउडर का यूज कई और उनमें होता है। चलिए चलिए, डी मुकेश का, भीमाराम का बी, ठीक है, राम बाबू का B, okay okay okay. Magnesium silicate इसका क्या है, इसमें राइट आंसर है मैग्नीशियम सिलिकेट। कौन सा, मैग्नीशियम सिलिकेट।
हाँ, क्या क्या पूछ रहा है भीमाराम, क्या कह रहा है? हाँ, फ्लोरिजेंस होते हैं फूल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, फ्लोरिजेंस कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? फ्लोरिजेंस, ठीक है। हाँ, ऑक्सिन के अलग यूज हैं। ऑक्सिन तो एक हार्मोन जो है वो किस तरह का है, तो आपको पता है शूट एपेक्स को बढ़ाने का कार्य करता है, ठीक है, तने की वृद्धि तो करता है। हाँ, जिब्रेलिन आपको पता है, जिब्रेला फ्यूजी कोराए, इसके द्वारा प्राप्त करते हैं हम जिब्रेलिन को, ठीक है। तने की लंबाई में वृद्धि भी इसी से होती है। अगर हम जिब्रेलिन का छिड़काव पता है बंद गोभी पर कर दें तो क्या होगा, बंद गोभी चलना प्रारंभ कर देगी, तना बनना प्रारंभ हो जाएगी, लंबाई बढ़ जाएगी उसकी, ठीक है। साइटोकाइनिन आपको पता है सेल डिवीजन में यूज आता है, ठीक है, साइटोकाइनिन का। तो ऑक्सिन जो है वो शीर्ष प्रमुख हार्मोन भी कहलाता है ऑक्सिन, ठीक है। कई उपयोग हैं इन हार्मोन्स के। ओके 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 ओके, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है? डी इसका राइट आंसर है, मैग्नीशियम सिलिकेट इसका राइट आंसर। ये हमारा आज का अंतिम प्रश्न था दोस्तों। ये सपना तो भाई फेयर हैंडसम क्रीम नहीं, मैं फेयर हैंडसम क्रीम नहीं लगाता, मैं प्राकृतिक जो चीजें हैं उनमें विश्वास करता हूं, ठीक है। प्राकृतिक चीजें आपके एलोवेरा है, काफी यूजफुल है, उसको हम यूज ले सकते हैं। तो जो कृत्रिम चीजें हैं उनको यूज ना लें। क्रीम्स जो होती हैं वो सबसे ज्यादा बॉडी को नुकसान करती हैं, ठीक है। आपको लगता है कि ये बड़ा सुंदरता का बढ़ाने का पैमाना है, ऐसा नहीं है। ये क्या करती हैं पता है क्या? स्किन को खुरच देती हैं उस जगह से, और अंदर की जो त्वचा आती है आपको लगता है गोरा हो गया, गोरा नहीं हुआ, त्वचा डैमेज हो गई। बात समझ में आई क्या? तो कुछ टाइम तक तो ऐसा लगता है गोरापन बढ़ गया है, लेकिन वो स्किन जो है वो डैमेज हो चुकी होती है उस रसायन से, हानिकारक रसायन से। ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज का समय हमें दोस्तों यहीं तक की इजाजत देता है। अगले जो हमारे सत्र है उसमें हम क्वेश्चंस और लेके आएंगे, तो हमसे जुड़े रहिए। और टाइम शायद थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, वो आप कोई मैटर नहीं है, डजेंट मैटर उसका, लेकिन हमारी जो क्लास है वो बरकरार आप लेते रहिए, डेफिनेटली आपको लाभ होगा, ठीक है दोस्तों। तो हम मिलते हैं। हाँ भाई मुल्तानी मिट्टी, अरे भाई ठीक है ठीक है भीमाराम, ठीक है। किसी दिन एक दिन आपके इस बात पर भी हम चर्चा करेंगे, बहस करेंगे, उस तरह के क्वेश्चन डालेंगे उसमें, और उस समय हम ये सारी बातें करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो समय हमारा कंप्लीट हो गया, अगली क्लास में हम फिर आपसे मुखातिब होंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। सभी जो बच्चे हैं उनका दिन शुभ हो दोस्तों। नमस्कार दोस्तों।